नमस्कार दोस्तों स्वाधत है आप सभी का P.E.N. Sports में तो दोस्तों F.I.H. Hockey World Cup भारत पोस्ट कर रहा है जैसा आप जानते हैं कि भारत ने अब तक 3 मैचस खेल दिये हैं और 3 मैसे भारत 2 मैच जीत के और 1 मैच ड्रॉव करके quarterfinals की दोड़ में तो अभी पकार नहीं है लेकि दोड़ में बरकरार है क्योंकि crossover मैच भारत को न्यूजिलेंड के साथ खेलना है माफी चाहिए कि आपके लिए इस तरह के पोस्ट analysis या preview मैं अभी तक T.E.N. Sports से नहीं कर पाया हूँ क्योंकि कुछ व्यस्ताओं की वजए से अभी यह सब करपाना मेरे पॉसिबल नहीं हो पा रहा था लेकिन उम्मीद है कि आगे आपसे इस तरह के analysis करते हुए मैं मिलूंगा आपको तो अब तक अगर हम देखें तो भारत का सफर बहुत ना बहुत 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 खराब हम कहेंगे क्योंकि भारत अभी तक जो है व वेल्स से कल चारदों से जो है वो मैच को प्रिणाम करके उन्होंने अपने पूल डी में जो की इंगलेंड ने टॉप किया है जहां पर और उसके बाद इंगलेंड के बाद सेकंड नंबर की टीम जो है वो भारत वहां पर होगी जो की क्वाटर फाइनल्स के लिए तो डारेक्ट ली अभी तक क्वालिफाइड नहीं कर पाई है पूल डी से इंगलेंड डारेक्ट क्वालिफाइड कर गया है क्योंकि गोल का जो अंतर था कल जब वेल्स के साथ मैश शुरू होने वाला था आप सब जानते हैं कि आठ गोल का ड आगे भारत की जो चांसेज हैं वर्ल कप में जो मुझे देखने को मिलते हैं उन बारे में सब्सक्राइब करेंगे लिए अगर अगर हम देखें तो भारत का सामना न्यूजिलेंड के साथ होना है संडे में यह मैच होने वाला है और शाम को यह संडे को बोन इश्वर से आपको देखना ज़रूर है और इंडियन टीम न्यूजिलेंड से काफी मुझे ऐसा लगता है कि काफी चांसे ने भारत के कि यहां से भारत न्यूजिलेंड को क्रॉस ओवर मैच में हरा के क्वार्टर फाइनल्स में जो है वह अपनी जगह पक्की करेंगी उम्मीद तो थी अभी तक हमने अपनी बैस्ट होकी जो अभी तक नहीं खेली है जो हमको खेलना चाहिए सबसे बहतर परफॉर्मेंस जो हमारा आना चाहिए वह अभी तक नहीं आया है और उसका जो है भारत के सभी मुझे लगता कि होकी लवर्स को इंतजार है क्योंकि हर्मन प्रीच सिंग भी कर रहे थे कि हर्मन प्रीच सिंग पर अलग सा दबाव होगा और वो कल भी दिखाए ले रहा था विल्स की टीम के साथ भी चार पांच पैनरी का और में हर्मन प्रीच सिंग बहुत बिल्कुल भी रंग में नजर नहीं आ रहे थे और जो एक फोर्स उनके और एक कर्फॉर्मेंस जो हर्मन प्रीच कर रहा करता था पिछले कुछ सालों से पिछले कुछ साल से हम उनको लगातार देख रहे थे भारत के लिए करता हूँ वो अभी तक जो हो मिसिंग में जराता है यही है कि कप्तानी का दबाव तो नहीं लेकिन उससे ज्यादा दबाव यह है कि एक मात्र भारत के लिए क्वालिटी वाइस ड्रीकर के रोप में अभी हर्मन प्रीच सिंग है कल आखिर में जाते जाते एक स्कूर नहीं जरूर किया उससे थोड़ा सा कॉंफिदेंस वापस जरूर आया हुगा लेकिन अभी वी उमीर हम सब को यही है मैं भी यह देख और हर्मन प्रीच सिंग दोनों ने यही बात कहिए कि हम अभी तक बहतर नहीं खेल पाया हैं दूसरा उनोंने बात कहिए कि हम फिनिशिंग जो हमें होनी चाहिए पूरा 80% लगभग पॉसेशन जो हमारे पास कल था लेकिन उसके बावजूद हम स्कूर करने में नाकाम रहे लेकिन कहीं न कभी मंदीब से और जाना उमीद है हमें होती है इन कमपेरजन आफ जो अधर जो स्ट्राइकिंग प्लेयर से हमारे क्यों कि मंदीब ने पहले भी करके हमें दिया हुआ है तो उस लिहाज से अभी तक मंदीब का भी पैस मुझे ऐसा लगता है याना बाकी है आकास दीब में कल बहुत अच्छे दो कोई दो स्कूर किये थे उनका फर्म भारत के लिए जो है वह एक अच्छा पॉजिटिव है आगे आने वाले इलिमिनिटर्स में लेकिन फिलाल अभी भी मैं देखू जरूर में लिकिन उसके बावजूद अभी तक मुझे ऐसा लगा है अप टुदे मार्क परफॉर्मेंस अभी तक जो एक सागर कभी नहीं आया है तो कुल मिला कि यह ऐसे की प्लेर्स भारत के लिए मनप्रीद अच्छा खेल रहे हैं मनप्रीद सिंग का अभी मुझे लगता है कि समय जो टीम में बैलेंस है उसके लिहास से एक्स्पिरियंस हमने प्रिफिज शो में स्कूर्स यारी बे डिसकस किया था कि अकुष तैंपरमेंट आपको अपना मेंटीन करके चलना पड़ेगा और कल भी हमने अपने लूज किया कि हमारे मन में यही था कि हमें आट गोल करने हैं स्कूर करके हमें डारेट क्वालिफाई करना है लेकिन उसके बजाए आप जो है दो गोल भी कंसीट कर गए थे और दो गोल कंसीट करने के साथ जो एक तरफ लग रहा था कि एक तरफा मुकाबला शाहिद वेल्स के साथ हम खेलेंगे वहां कहीं न कहीं हम चूपते वे नजर आया और चार दो से हमने आखर में फिनिश किया तो बहुत अच्छा प्रदर्शन अभी तक भारत का नहीं है न्यूजिलेंड की टीम को अगर भारत को हराना है पिछले दो मैचेस भारत के चार तीन और साथ चार की रहे है भारत ने द अपनी जगे पकी करने के बाद पोस्ट का एडवांटेज भारत को जरूर लेना चाहिए और यहां से सिंग फैल कर रास्ता तैय करना चाहिए आगे भी आपसे यह जो पोस्ट मैच अनालिसिस है उसके बारे में बात करूंगा न्यूजिलेंड के मैच के बाद भी आपसे ज सब्सक्राइब करें फिलाल के दिर इस वीडियो में इतना ही भारत की टीम को एफाइस वर्ल्ड कप में सपोर्ट करना ना भूजेगा थैंक यू सो मुच